कि पुष्करणा समाज की वर और कन्याओं का जो अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस को बीकानेर के बीकानेर शहर के परकोटे में सामूहिक शादियों का जो कार्यक्रम होगा, पाणिग्रह संस्कारों का जहां तक संबंध है, सर्वत्र समाज के तमाम मांगलिक कार्यक्रम सोलह फरवरी को हाथकाम से प्रारंभ हो जाएंगे। सत्रह फरवरी को मातृका स्थापना और गणेश परिक्रमाएं पूरे शहर में जगह जगह पर जाएगी और अठारह फरवरी को विवाह का जो कार्यक्रम है वो गोधूली बेला में घोषित किया गया है।
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं बीकानेर का पुष्करणा सावा अगले वर्ष अट्ठारह फरवरी दो हज़ार बाईस को होना है। इसके जो विवाह के जो कार्यक्रम है वो भी धनतेरस पर घोषित किए जा चुके हैं। आज हमारे साथ श्री दिलीप जोशी हैं, समाज सेवा, शिक्षा, खेल के क्षेत्र में भी अग्रणी है। तो मैं चाहूँगा कि दिलीप जी आप इस जो पुष्करणा सावा है उसके बारे में पूरी डिटेल जो है, किस तरह के कार्यक्रम होंगे तो उसकी जानकारी देवें।
नमस्कार, samachar seva कार्यालय में सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि पुष्करणा समाज की वर और कन्याओं का जो अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस को बीकानेर शहर के परकोटे में सामूहिक शादियों का जो कार्यक्रम होगा, उसको दशहरे के दिन तिथि घोषित होने के पश्चात धनतेरस के दिन मानेश्वर महादेव मंदिर में विद्वान पंडितों के द्वारा तमाम मांगलिक कार्यक्रम कब कब होंगे उसकी तिथियां और वार सहित सारा कार्यक्रम घोषित किया गया। तो सबसे पहले चार फरवरी को गुरुजनों के परिवार के सदस्यों का चार फरवरी को हाथदान, पाँच फरवरी को मातृका स्थापना और छह फरवरी को यज्ञोपवीत संस्कार के कार्यक्रम संपन्न होंगे। इसी तरीके से व्यास बालकों का जो यज्ञोपवीत संस्कार कार्यक्रम है वो पाँच फरवरी को हाथकाम, छह फरवरी को मातृका स्थापना और सात तारीख को यज्ञोपवीत संस्कार कार्यक्रम घोषित किए गए हैं। साथ साथ सर्वत्र समाज का यज्ञोपवीत संस्कार कार्यक्रम आठ फरवरी को हाथकाम, नौ फरवरी को मातृका स्थापना और दस फरवरी को यज्ञोपवीत संस्कार बीकानेर शहर की धरती पर संपन्न होंगे। पाणिग्रह संस्कारों का जहां तक संबंध है, सर्वत्र समाज के तमाम मांगलिक कार्यक्रम सोलह फरवरी को हाथकाम से प्रारंभ हो जाएंगे। सत्रह फरवरी को मातृका स्थापना और गणेश परिक्रमाएं पूरे शहर में जगह जगह पर जाएगी और अठारह फरवरी को विवाह का जो कार्यक्रम है वो गोधूली बेला में घोषित किया गया है। समाज के विद्वान पंडित, समाज कीकानी और लालानी व्यास परिवार के पुष्करणा सावा समिति के सदस्यों सहित सम्मानीय पुजारी बाबा जी, शंकर जी पुरोहित, सुरेंद्र जी व्यास, नरेंद्र जी आचार्य, विजय आचार्य, सत्यप्रकाश जी आचार्य सहित शहर के गणमान्य लोगों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया।
बोलो।
क्योंकि ये चार फरवरी से सारे कार्यक्रम होंगे तो सबसे पहले गुरुजनों का ही बच्चों का जो बाईस चार फरवरी बाईस से पहले गुरुजनों के बटुकों का, उसके बाद में व्यास परिवार के बटुकों का छह फर, पांच फरवरी से, और सर्वत्र समाज जो पुष्करणा समाज की सर्वत्र जातियां हैं उनका आठ फरवरी से कार्यक्रम प्रारंभ हो जाएगा।
चार फरवरी दो हज़ार बाईस से।
ये तो होगा यज्ञोपवीत संस्कार।
हम्म
और जहां तक शादी की बात है वो कार्यक्रम सोलह फरवरी से प्रारंभ होंगे। हाथकाम का कार्यक्रम है सोलह फरवरी को, सत्रह फरवरी को होंगे मातृका स्थापना, रात्रि को गणेश परिक्रमा और अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस को गोधूली बेला में शादियां संपन्न होगी। समाज के बुद्धिजीवी वर्ग ने कम खर्च में अत्यधिक शादियां हो इसके लिए सभी को प्रेरित किया और सबने एक संकल्प लिया कि अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस के दिन अपनी कन्याओं की शादी एक ही दिन कम खर्च में अत्यधिक शादियां हो, इसके लिए उस पर चिंतन मनन किया गया। साथ साथ बैठक में सभी गणमान्य लोगों ने ये बात भी कही कि ज्यादा दिखावा न करें और कम खर्च में अपनी कन्याओं की शादियां करें।
ये कहाँ हुई थी बैठक?
ये मानेश्वर महादेव मंदिर रघुनाथसर कुएं के पास।
तो बता रहे कुछ बैंड बाजा भी निकला था, ये सब क्या माहौल क्या,
बैंड बाजा तो राज परिवार की परंपरा है कि राज परिवार की एक सदस्य जो है इस कार्यक्रम को जो है स्वीकृति देने आती है, तो बैंड की धुन से उनका स्वागत और अभिनंदन किया जाता है।
ये क्या है सावा का पूरा कार्यक्रम, जैसे स्वीकृति वगैरह राजघराने से स्वीकृति?
ये बरसों से चली आ रही है कि राज परिवार स्वीकृति देता है, उसके पश्चात हमारे पुष्करणा समाज के लोग वहां जाकर स्वीकृति लाते हैं। तत्पश्चात धनतेरस के दिन स्वयं राज परिवार का एक सदस्य प्रतिनिधि के रूप में वहां उपस्थित होता है और विधिवत रूप से लिखित में सहमति पत्र देता है। उसके बाद मांगलिक कार्यक्रम की घोषणा होती है। ये पहले सात साल से होता था, फिर पांच साल से, फिर चार साल से, फिर तीन साल से, और पिछली बार दो हज़ार उन्नीस के बाद इक्कीस में सावा होना था, लेकिन कोरोना के कारण इसको एक साल के लिए स्थगित किया गया। सामूहिक शादियों का प्रचलन अभी भी जारी है और इस प्रचलन में जो है कम से कम पैसा खर्च करके अत्यधिक शादियां करें, ये हमने संकल्प लिया है।